नमस्कार, आप देख रहे हैं ek news 24 और मैं हूं स्वाति आपके साथ। इंडियन प्रीमियर लीग यानी कि आईपीएल का आज उनसठवां मैच है। बता दें कि आज का जो मैच है वो Chennai Super Kings versus Gujarat Titans के बीच है और दोनों ही टीमों के लिए आज का ये मैच बेहद महत्वपूर्ण है। एक तरफ चेन्नई सुपर किंग्स है तो दूसरी तरफ गुजरात टाइटंस है। तो चलिए हम खबर में विस्तार से जानेंगे कि आज का जो मैच है वो दोनों टीमों के लिए क्यों खास है और साथ ही जो प्लेऑफ का जो दौड़ है उसमें क्वालिफाई करने के लिए कितने अंकों की जरूरत है और दोनों टीमों के पास फिलहाल कितने अंक हैं। Gujarat Titans versus Chennai Super Kings IPL 2024 का उनसठवां मैच आज यानी कि शुक्रवार को अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में खेल रही है। जीटी और सीएसके दोनों ही टीमों के लिए प्लेऑफ की दौड़ में बने रहने के लिए ये मैच काफी अहम है। अगर गुजरात आज हारता है तो वो मुंबई इंडियंस और पंजाब किंग्स के बाद ipl 2024 से बाहर होने वाली तीसरी टीम बन जाएगी। वहीं अगर चेन्नई को हार का मुंह देखना पड़ता है तो उनकी प्लेऑफ की राह कठिन हो जाएगी। दरअसल ipl 2024 लीग स्टेज के बारह ही मुकाबले बचे हैं। अगर अभी तक एक भी टीम प्लेऑफ के लिए क्वालिफाई नहीं कर पाई है। नॉकआउट स्टेज में जगह बनाने के लिए अभी भी आठ टीमों के बीच जंग जारी है। 11 में से 6 मैच जीतकर riturajgaikwad की अगुवाई वाली चेन्नई सुपर किंग्स 12 अंकों के साथ पॉइंट टेबल पे चौथे स्थान पर है। सीएसके के पास अधिकतम 18 अंकों तक पहुंचने का मौका है। अगर वो अपने बचे तीनों मैच में जीत दर्ज करती है तो जीतना उनका संभव है, क्वालिफाई में जाना संभव है। अगर इनमें से एक भी मैच में सीएसके हारती है या हार का सामना करना पड़ता है तो उनकी गाड़ी 16 अंकों पर ही अटक जाएगी। चेन्नई सुपर किंग्स अगर आज गुजरात टाइटंस को रौंदने में कामयाब रहती है तो प्लेऑफ के लिए क्वालिफाई करने वाली टॉप 4 की तस्वीर भी लगभग साफ हो जाएगी। दरअसल सीएसके इस जीत के साथ 14 अंकों के साथ तीसरे पायदान पर पहुंच जाएगा। हमेशा से ही सीएसके अपने नेट रन रेट पर ध्यान देती है। इस सीजन में भी उनका नेट रन रेट प्लस शून्य सात शून्य शून्य का है। ऐसे में अगले दो मुकाबलों में उन्हें एक हार भी मिलती है तो भी उनके प्लेऑफ में पहुंचने के चांसेस अधिक रहेंगे। वहीं अभी तीसरे नंबर पर विराजमान सनराइजर्स हैदराबाद के बचे दो मैच ipl 2024 की दो सबसे फिसड्डी टीम गुजरात टाइटंस और पंजाब किंग्स के खिलाफ है। इनमें से एक मैच जीतकर टीम 16 तो दोनों मैच जीतकर 18 अंकों तक पहुंच सकती है। केकेआर और आरआर के खाते में 16-16 अंक हैं। उन्हें प्लेऑफ का टिकट हासिल करने के लिए बचे तीन में से एक ही मैच जीतना है। वहीं बात Delhi Capitals, Lucknow Super Giants और रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु प्लेऑफ की रेस में थोड़ा पीछे है। डीसी के अगले दो मैच एलएसजी और आरसीबी के ही खिलाफ है। 16 अंकों तक पहुंचने के लिए दिल्ली को ये दोनों ही मैच जीतने होंगे। दिल्ली और लखनऊ के बीच होने वाला मुकाबला नॉकआउट मैच हो सकता है। इस मैच में जीतने वाली टीम के ही पास 16 अंकों तक पहुंचने का मौका होगा। वहीं आरसीबी के बचे दो मैच दिल्ली और चेन्नई के खिलाफ है। उन्हें 14 अंकों तक पहुंचने के लिए ये दोनों मैच ही जीतने होंगे।
तो जैसा कि आपने देखा, आज ipl 2024 का उनसठवां मैच है और ये match Chennai Super Kings versus Gujarat Titans के बीच है और ये अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में ये मैच खेला जाना और आज का ये मैच दोनों ही टीम के लिए बेहद महत्वपूर्ण है, बेहद खास है। एक तरफ चेन्नई सुपर किंग्स है जो 11 में से 16 मैच जीतकर 12 अंकों के साथ चौथे पायदान पर है और यदि आज सीएसके गुजरात टाइटंस को हराती है, मात देती है, तो 14 अंकों के साथ चेन्नई सुपर किंग्स तीसरे पायदान पर पहुंच जाएगी। और वहीं दूसरी ओर यदि गुजरात टाइटंस आज चेन्नई सुपर किंग्स से ये मैच हारती है तो वो प्लेऑफ क्वालिफाई करने के दौर से बाहर हो जाएगी। फिलहाल इस वक्त की खबर में इतना ही और ऐसे ही तमाम खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही हमारे YouTube चैनल ek news 24 को सब्सक्राइब कर ले। यदि आप हमें फेसबुक पर देख पा रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को भी फॉलो करें। धन्यवाद।